अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं Domino's style zingy parcel. तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इफ्तार में बनाने के लिए एक बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है। तो इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक बर्तन में डालेंगे एक कप दूध, साथ में इसमें डालेंगे एक कप पानी, एक टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे एक्टिव ड्राई ईस्ट, और ईस्ट को एक्टिवेट करने के लिए हम इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून शक्कर। अब इस गैस की फ्लेम को हम ऑन करके इसे नीम गर्म होने तक का पका लेंगे। बहुत ही हल्का सा हमें इसे गर्म करना है, फिर उसके बाद इसकी गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके हम इसे 10 मिनट रेस्ट करने देंगे ताकि ईस्ट एक्टिवेट हो जाए। अब हमने यहाँ पे लिया है चार कप मैदा, इसमें हम डालेंगे एक चम्मच नमक, दो तीन बड़े चम्मच हम इसमें मक्खन डालेंगे। ये रूम टेम्परेचर बटर है। अब जो ईस्ट का मिक्सचर हमने बना कर रखा तो वो इसमें डाल देंगे। एक बार में सारा नहीं डालना है, थोड़ा सा डालकर मिक्स करेंगे, फिर उसके बाद बाकी का डालेंगे। यहाँ पे हमें एक सॉफ्ट सा डो तैयार करना है इसका। अगर आपका ईस्ट का मिक्सचर ख़त्म हो जाता है तो आप थोड़ा सा नीम गर्म पानी या दूध का इस्तेमाल करके भी इसका डो तैयार कर सकते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा बटर लगाएँगे ताकि ऊपर से सूख ना जाए। आप चाहे तो तेल भी लगा सकते हैं। अब हम इसे कवर करके रख देंगे दो घंटे के लिए ताकि ये जो डबल हो जाए अपनी साइज़ में, जब तक हम इसकी स्टफिंग बनाकर तैयार करते हैं। यहाँ पे हमने एक पैन लिया है, पैन में हम डालेंगे तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे एक बड़े चम्मच लहसुन बारीक कटा हुआ। इससे इसमें बहुत अच्छी सी खुशबू आ जाएगी। तो तेज़ आंच पे हमें लहसुन को फ्राई करना है जब तक इसका कलर हल्का सा चेंज ना हो जाए। तो देखिए यहाँ पे लहसुन अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को भी हमें तेज़ आंच पर फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा इसे नहीं कुक करना है, बस हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाना चाहिए। देखिए हल्की सी गुलाबी रंग की हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। आप चाहे तो गाजर वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं या जो भी आपके पास शिमला मिर्च अवेलेबल हो, लाल, पीली, हरी। अब इसे मिक्स मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप स्वीट कॉर्न। आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन इसे डालने से इसे बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें। हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्जियों को बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, बस इसका हल्का हल्का सा मॉइस्चर सूख जाना चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे डेढ़ सौ ग्राम पनीर। इसे भी हमने छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है।
पनीर को भी अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप थोड़ी ज़्यादा डाल सकते हैं। साथ में हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून चिली फ्लेक्स और एक टीस्पून ऑरिगेनो। ऑरिगेनो से इसमें बहुत अच्छी सी खुशबू आएगी। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसमें मिक्स हर्ब का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक बड़ा चम्मच हम इसमें टमाटो केचप डालेंगे और साथ में हम इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच मेयोनीज़। इससे इसमें एक क्रीमी सा टेक्सचर आएगा और इसमें एक बाइंडिंग भी आ जाएगी। इसे भी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारी स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। इसे हल्का सा ठंडा होने देंगे हम। अब चलते हैं पार्सल्स को बनाने की तरफ। यहाँ पे हमने डो में से एक छोटा सा पेड़ा लिया है। इसे आटे से अच्छे से कवर करके हल्के से हाथों से फैला लेंगे। देन उसको पूरी के साइज़ का बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा बड़ा बेलने की ज़रूरत नहीं है। जितना साइज़ आप वीडियो में देख रहे हैं उतना ही बड़ा आप इसको बेलेगा। देन उसके बाद हम इसके किनारों को ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लेंगे। अब इसके सेंटर में हम थोड़ी सी चीज़ डालेंगे। आप अपने पसंद की कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं। अब जो स्टफिंग हमने पनीर की बना कर रखी थी वो हम इसके सेंटर में डाल देंगे। ये पार्सल बहुत ही बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुआ था। आप इसे ज़रूर बनाकर ट्राई करिएगा। और अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो ज़रूर वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और भी ऐसी रेसिपीज़ के लिए। अब वापस से इस पर थोड़ी सी चीज़ डालेंगे हम और जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं उसी तरीके से आपको इसे फोल्ड करना है। तीनों कॉर्नर्स को लेकर अच्छे से पिंच कर देना है बीच में, नहीं तो ये बाद में खुल सकता है। अगर आपको लग रहा है कि ये नहीं चिपक रहा है तो आप थोड़ा सा पानी लगा कर भी इसे चिपका सकते हैं। तो हमारा पार्सल बनकर तैयार हो गया। अब हम इसे बेकिंग ट्रे पर रख देंगे या जिस भी चीज़ पे आप बेक करने वाले हैं इसे। तो सेम मैं आपको एक और बनाकर दिखा देती हूँ, ताकि आपको अगर एक बार में नहीं समझ में आया तो दो बार अच्छे से देख के समझ जाइए। तो ये देखिए यहाँ पे हमने सारे पार्सल सेम तरीके से बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इसे ढककर रख देंगे दस मिनट के लिए ताकि ये डबल प्रूफ हो जाए। इससे बहुत अच्छे से इसमें बेक हो जाते हैं ये। अब उसके बाद हम इस पर मिल्क ब्रश कर देंगे। आप चाहे तो अंडे या दही का भी यूज़ कर सकते हैं। तो हल्का हल्का सा हम इस पर दूध लगाएँ ताकि ऊपर से मॉइस्चर भी रहे इसमें और इसमें बहुत अच्छा सा कलर भी आता है इससे बेक करते समय। तो अब इसके सेंटर में हम थोड़ी सी कलौंजी रख देंगे। आप चाहे तो तिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा अच्छा दिखता है।
अब हम इसे बेक करेंगे 180 डिग्री पे 15 मिनट के लिए। अगर कलर नहीं आया रहेगा तो आप ज़्यादा देर के लिए भी बेक कर सकते हैं प्री हीटेड ओवन में। कढ़ाई में बेक करने के लिए आपको 30 मिनट के लिए इसे स्लो आंच पर बेक करना है गरम कढ़ाई में। ये देखिए माशाल्लाह हमारे पार्सल्स तैयार हो गए हैं। कितना अच्छा खूबसूरत कलर भी आया इस पर और चीज़ बहुत अच्छे से मेल्ट भी हो गई है। मैं आपको दिखाती हूँ कितना खूबसूरत कलर आया है। दोनों तरफ से अच्छे से पक गए हैं। इस रेसिपी को बनाना बहुत ही आसान है, इसका रिज़ल्ट भी माशाल्लाह बहुत अच्छा रहता है। तो आप इसे ज़रूर बनाकर ट्राई करिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ share.
Thank you for watching.